नमस्कार दोस्तों, welcome to Mi stock market. हमेशा की तरह इस वीडियो में हम देखेंगे निफ्टी और बैंक निफ्टी की सिंपल सी एनालिसिस और साथ ही हम देखेंगे पांच बेस्ट इंट्राडे स्टॉक्स जिसे आप नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन यानी आप लोग 14 दिसंबर के लाइव मार्केट में ट्रेड करके प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाला लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सबसे पहले देख सको। साथ ही हमारा telegram channel आपने ज्वाइन नहीं किया है तो telegram channel का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, डायरेक्टली जाके ज्वाइन कर सकते हैं। telegram channel पे लेटेस्ट लाइव मार्केट में कोई भी ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी रहती है वो हम आपके साथ में शेयर करते रहते हैं। कोई भी एक ट्रेडिंग सेटअप रहता है वो भी हम आपके साथ में शेयर करते रहते हैं ताकि आप लोगों को कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिले। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स को और उसके बाद में हम देखेंगे बैंक निफ्टी और पांच इंट्राडे स्टॉक्स को। निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स में हमने यहाँ पे थर्टी मिनट का टाइम फ्रेम ओपन कर रखा है दोस्तों और आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी, ऊपर की साइड में ये जो ट्रेंड लाइन है इसी ट्रेंड लाइन पे आज के दिन मार्केट ने यहाँ पे क्लोजिंग दी है और ये क्लोजिंग दी है वो भी एक इंपॉर्टेंट क्लोजिंग दी है, क्योंकि दोस्तों ये जो जोन था हमारा ये ये यहाँ पे ब्रेकआउट हो चुका है। और कल भी मैंने आपको बताया था कि यदि आपको यहाँ पे जो ये रेंज बनी हुई है ये रेंज इसका ब्रेकआउट कल के दिन होता है, फ्लैट ओपनिंग होती है, तो आप लोग ऊपर की साइड में बाइंग साइड के लिए जा सकते हैं और आप लोग छोटा मोटा प्रॉफिट बुकिंग है वो कर सकते हैं। और सेम सिनेरियो आपको यहाँ पे आज के दिन है वो देखने को मिला। इसके बाद में दोस्तों ये जो जोन बना रखा है ये जोन एक पहले सेलिंग जोन था दोस्तों और इसमें मार्केट आने के बाद में यहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट हुआ है, यानी मार्केट ने यहाँ पे थोड़ा टाइम बिताया है। तो एक अच्छी बात है, जब भी मार्केट कोई भी सेलिंग जोन होता है और उसमें टाइम बिताता है तो आपको यहाँ पे ज़्यादातर एक्यूरेसी रहती है दोस्तों कि मार्केट में आपको अपसाइड मोमेंटम है वो नेक्स्ट डे देखने को मिलेगा। सिंपली आपको कल के दिन इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट देखने को मिलता है। यदि मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो आप लोग ऊपर की साइड में बाइंग साइड के लिए जा सकते हैं और आपका जो नेक्स्ट टारगेट रहने वाला है वो 18,670 का फर्स्ट टारगेट आपका रहने वाला है। और उसके बाद में जो सेकंड टारगेट रहने वाला है वो 18,720 का आपका सेकंड टारगेट है वो रहने वाला है। लेकिन यदि इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होता है तो आप लोग अल्टीमेट अपना जो बिग टारगेट है वो आप लोग 18,720 का यहाँ पे रख सकते हैं। ये जोन ऑलरेडी दो बार टेस्ट हो चुका है और तीसरी बार में इसका भी ब्रेकआउट आपको देखने को मिल सकता है। और कहीं ना कहीं मार्केट का जो मूड है दोस्तों अब आपको यहाँ पे अपसाइड में देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो हम यहाँ पे कल के दिन एक्सेप्ट करेंगे कि ये जो जोन है ये स्विंग हाई बना हुआ है, इसको ब्रेक करेगा तो हम यहाँ पे ऊपर की साइड में बुलिश रहेंगे। और कहीं ना कहीं मार्केट का जो ओवरऑल टारगेट है दोस्तों ये जो सेलिंग जोन है ऊपर की साइड में जहाँ से मार्केट में सेलिंग हुई है यहाँ तक आने का मार्केट है वो फिर से ज़रूर ट्राई करेगा आने वाले एक या दो दिन के अंदर। तो हमारा जो नेक्स्ट टारगेट है यानी हमारा जो एक दो दिन का जो टारगेट है पोजिशनल टारगेट वो रहेगा दोस्तों 18,840 का टारगेट हमारा रहने वाला है। जो ये एक सेलिंग जोन है ऑलरेडी यहाँ पे मार्केट जरूर आएगा और यदि यहाँ पे मार्केट टाइम वेस्ट करेगा और तो फिर आपको ऊपर जाने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे या फिर मार्केट यहीं से फिर से आपको यहाँ पे अचानक से आपको बियरिश मोमेंटम देखने को मिल सकता है। यदि मार्केट कल के दिन गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है, ये जो जोन है इसके ऊपर ओपनिंग देखने को मिलती है तो आप लोगों को ग्रीन साइन मिलता है, तो आप लोग ऊपर की साइड में बाइंग साइड के लिए जा सकते हैं, या फिर मार्केट में आपको वेट करना है। यदि आपको यहाँ पे ओपनिंग गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है तो आपको यहाँ पे वेट करना है। हो सकता है मार्केट इस लेवल को टेस्ट करने के लिए फिर से आ सकता है, ये जो ट्रेंड लाइन है यहाँ से आ सकता है और यहाँ पे कोई भी आपको बुलिश कैंडल देखने को मिलती है या फिर स्मॉल टाइम फ्रेम में आपको कोई बुलिश पैटर्न देखने को मिलता है तो आप सिंपली यहाँ से अप साइड के लिए जा सकते हैं और आपका जो मैक्सिमम टारगेट रहने वाला है 18,720 का टारगेट आपका यहाँ पे रहने वाला है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे सेलिंग हुई है। ये जो जोन है यहाँ पे मार्केट ने क्लोजिंग दिया और मार्केट ने गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली। तो इस तरीके से आपको अगर सेलिंग देखने को मिलेगी तो इस जोन से आपको फिर से सेलिंग देखने को मिल सकती है। यदि मार्केट फ्लैट ओपन होता है और इसको ब्रेक करता है ये जो जोन है तो आपका जो टारगेट रहने वाला है वो है 18,480 का टारगेट आपका यहाँ पे रहने वाला है। ये जो 18,560 को यहाँ पे नीचे की साइड में सस्टेन करता है तो आपका जो टारगेट रहने वाला है वो कहीं ना कहीं इस जोन में रहने वाला है 18,480 या फिर इससे नीचे भी आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो हम यहाँ पे फिलहाल बुलिश रहने वाले हैं क्योंकि मार्केट ऑलरेडी यहाँ पे अच्छा खासा डाउन ट्रेंड दिखा चुका है और नीचे की साइड में एक अच्छा खासा आपको यहाँ पे इस तरीके का पैटर्न भी देखने को मिल चुका है, जो हम बोलते हैं डबल बॉटम या फिर डब्लू पैटर्न। तो इस तरीके का पैटर्न आपको नीचे की साइड में देखने को मिल चुका है। तो कल के दिन इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होता है तो सिंपली आप लोग ऊपर की साइड में बाई करके और प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं और आपका जो अल्टीमेट नेक्स्ट टारगेट रहने वाला है दो से तीन दिन में या फिर आपको तीन से चार दिन में, तो वो आपको ये सेलिंग जोन है इस तक मार्केट आपको देखने को मिल सकता है। इसके अलावा दोस्तों हम बैंक निफ्टी इंडेक्स की बात करें तो बैंक निफ्टी में भी आपको आज के दिन एक अच्छी खासी ऊपर के दिन जो ऊपर के साइड में है वो आपको एक अच्छी खासी क्लोजिंग देखने को मिली, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। मार्केट में मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये जो ट्रेंड लाइन है इसका ब्रेकआउट आएगा तो ऊपर की साइड में आपको एक अच्छा खासा मोमेंटम है वो देखने को मिलेगा और आपको यहाँ पे देखने को मिला। हो सकता है दोस्तों यदि आपने यहाँ पे एंट्री नहीं ली है तो आपको यहाँ पे लेवल रीटेस्ट होता तब आप लोग यहाँ पे एंट्री ले सकते थे, लेकिन यदि यहाँ पे हम लोग बुलिश कैंडल के साथ में हैं तो आप लोग ऊपर की साइड में जा सकते हैं, क्योंकि ये जो जोन है ये एक सेलिंग जोन था। इतने दिन हम लोग यहाँ पे इतने दिन ट्रेड कर रहे थे तो ये एक सेलिंग जोन था। तो यहाँ पे ये सेलिंग जोन है दोस्तों, ये ब्रेकआउट हो चुका है, क्योंकि मार्केट जब किसी भी सेलिंग जोन के ऊपर गैप अप ओपनिंग देता है तो उसके बाद में हमारे को एक अच्छा खासा मोमेंटम ऊपर की साइड में देखने को मिल जाता है। तो सेम आपको इस सेलिंग जोन के ऊपर में ओपनिंग देखने को मिली और आपको एक अच्छा खासा मोमेंटम ऊपर की साइड में देखने को मिला। मैंने आपको कल भी बताया था कि जिन लोगों का व्यू नीचे की साइड में है और यहाँ पे स्टॉप लॉस एंटर कर रखा है, वो सभी लोगों का स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट होने वाला है और आज के दिन ऐसा हुआ भी है, उन सभी लोगों का स्टॉप लॉस आज के दिन मार्केट ने हिट किया है। और यहाँ पे आने के बाद में मार्केट को यदि नीचे आना होता तो मार्केट यहाँ पे कुछ देर के लिए टाइम यहाँ पे नहीं बिताता। इस तरीके से मार्केट ऑलरेडी यहाँ पे आता और इस सेलिंग जोन से तुरंत आपको यहाँ पे नीचे की साइड में बियरिश मूवमेंट है वो देखने को मिल जाता है। लेकिन मार्केट को फिलहाल ऊपर जाना है तो इसीलिए यहाँ पे इसने टाइम थोड़ा बिताया है। और कल के दिन यदि आपको ऊपर की साइड में बाई करना है तो ये जो जोन है, ये जोन इसका ब्रेकआउट होता है तो ऊपर की साइड में आप लोग बाई कर सकते हैं। और आपका जो नेक्स्ट अल्टीमेट टारगेट रहने वाला है एक, एक या दो दिन का, हो सकता है कल भी आपका टारगेट मिल सकता है या फिर आपको एक से दो दिन में। ये जो रेंज है ना दोस्तों, ये रेंज इतना टारगेट आप लोग ऊपर की साइड में ले सकते हो। इस रेंज को आप लोग कैलकुलेट कर लीजिएगा कितनी है वो आप लोग ऊपर की साइड में कैलकुलेट कर सकते हो। ये कोई भी रेंज है, इसका टारगेट आपको यहाँ पे ऊपर की साइड में देखने को मिल जाएगा। तो हमारा जो अल्टीमेट टारगेट रहने वाला है एक से दो दिन में फोर्टीन फोर्टी फोर थाउजेंड का आपको यहाँ पे टारगेट है वो कल या फिर परसों आपको एक या दो दिन में देखने को मिल सकता है। यदि मार्केट बियरिश मोमेंटम करता है तो इस जोन के नीचे में आप लोग सेल कर सकते हैं और आपका जो अल्टीमेट टारगेट रहने वाला है सेम दोस्तों ये जो ट्रेंड लाइन है इस तक आप लोग यहाँ पे रख सकते हैं कि हो सकता है कि मार्केट आपको ऊपर की साइड में थोड़ा सा ट्रैप करने के बाद में नीचे की साइड में इस ट्रेंड लाइन पे आपको रीटेस्ट करने को मिल सकता है और यहाँ पे कोई भी बुलिश कैंडल बनती है तो आप लोग फिर से ऊपर की साइड में जा सकते हैं या फिर आपको इस जोन के नीचे में फाइव मिनट की कैंडल क्लोज देता है forty three thousand five hundred ninety four के नीचे में, तो आप लोग नीचे की साइड में अपना व्यू बना सकते हैं और आपका जो टारगेट रहने वाला है forty three thousand three hundred का आप लोग यहाँ पे टारगेट है वो लेके चल सकते हैं। तो ये है दोस्तों सिंपल सी बैंक निफ्टी और निफ्टी की एनालिसिस। तो चलिए देख लेते हैं बेस्ट फाइव intraday stocks जिसमें आप लोग कल के दिन ट्रेड कर सकते हो। सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक हमारा रहेगा दोस्तों H D F C life insurance का, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑलरेडी इस स्टॉक में ब्रेकआउट हो चुका है। ये एक जोन है, सपोर्ट रेजिस्टेंस जोन है, यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यहाँ पे रेजिस्टेंस, और अल्टीमेट दोस्तों ये एक सेलिंग जोन भी था, यहाँ पे ये एक सेलिंग जोन था। तो इसका मतलब है दोस्तों इस सेलिंग जोन को यहाँ पे नीचे आया मार्केट, इस सेलिंग जोन में जब भी आएगा ना, जैसे कि ये एक सेलिंग जोन है तो यहाँ से सेलिंग हुई है, तो यहाँ पे मार्केट जैसे ही इस सेलिंग जोन के सामने आया, मार्केट एक अचानक से बियरिश मोमेंटम आपको देखने को मिलेगा। फिर से इसी जोन में आया, अचानक से आपको मोमेंटम देखने को मिला। और जब किसी भी सेलिंग जोन को ऊपर की साइड में ब्रेकआउट देता है तो ज़रूरी है दोस्तों कि मार्केट वहाँ पे थोड़ा बहुत टाइम है वो ज़रूर बिताएगा। सेम ऐसा ही हुआ, मार्केट ऊपर की साइड में ज़रूर गया, लेकिन मार्केट को नीचे आना होता तो तुरंत मार्केट में आपको बियरिश कैंडल है वो देखने को मिल जाती, लेकिन मार्केट यहाँ पे नीचे नहीं आया और यहाँ पे मार्केट ने थोड़ा साइडवेज मोमेंटम किया। तो इसका मतलब हमें समझ जाना चाहिए कि जब भी कोई भी मार्केट यहाँ पे थोड़ा टाइम बिताता है तो ब्रेकआउट ज़रूर आएगा और ब्रेकआउट इसमें भी दोस्तों आ चुका है। तो ये एक सेलिंग जोन है, लोगों ने हाँ अभी फ़िलहाल ज़्यादा बाइंग नहीं की है क्योंकि ये एक सेलिंग जोन है, पूरी तरीके से ब्रेकआउट नहीं हुआ है। तो इसका यहाँ पे दोस्तों कल के दिन आप लोग यहाँ पे ऊपर की साइड में बाई कर सकते हैं और आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा, ये कैंडल है, इनके नीचे में आप लोग स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं और आपका जो टारगेट रहने वाला है वो आप लोग ऊपर की साइड में इस जोन के समथिंग आप लोग टारगेट है वो लेके चल सकते हैं। तो 583 पे आप लोगों को बाई करना है और आपका स्टॉप लॉस 578 का रहेगा और आपका टारगेट रहेगा 50787 का। ये जो जोन है इसमें आप लोग टारगेट लेके चल सकते हैं H D F C life insurance में। दोस्तों मेरा काम है आपको एक लॉजिक के साथ में बताना कि ये नहीं है कि डायरेक्टली आपको लेवल दे दिए कि आपने बाई कर लिया है और इतने का स्टॉप लॉस एंटर कर लिया है, इस, इससे कुछ नहीं होगा। यदि आपको मार्केट में पैसा कमाना है लॉन्ग टाइम के लिए तो आपको चीज़ों को सीखना पड़ेगा, तभी आपको प्रॉफिट होगा। स्टॉप लॉस एंड जो आपका टारगेट है वो तो होता रहेगा, लेकिन यदि आप लोगों ने चीज़ को सीख लिया ना तो आप लोग हमेशा मार्केट से प्रॉफिट बना सकते हो। तो इसलिए आपको थोड़ा बहुत एफर्ट है वो खुद से लगाना पड़ेगा, आपको चीज़ों को सीखना पड़ेगा। इसके अलावा दोस्तों हमारा सेकंड इंट्राडे स्टॉक रहेगा जे एस डब्ल्यू स्टील का। मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस जोन है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे फिलहाल टेस्ट नहीं किया है, मार्केट धीरे धीरे ऊपर की साइड में मोमेंटम है वो कर रहा है। तो कल के दिन ये रेजिस्टेंस जोन ब्रेकआउट होता है तो सिंपली आपका टारगेट रहने वाला है जो यहाँ पे सेलिंग हुई है इस जोन के समथिंग आप लोग टारगेट है वो लेके चल सकते हैं। 755 का टारगेट आप लोग यहाँ पे लेके चल सकते हैं। आपको बाई करना है 748 की प्राइस पे और आपका जो एसएल रहेगा 742 का और आपका टारगेट 755 या फिर 56 का टारगेट आप लोग लेके चल सकते हैं। Third intraday stock State Bank of India का रहेगा जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ऑलरेडी एक अपसाइड मोमेंटम इस तरीके से कर रहा है और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जोन है दोस्तों, इसका ब्रेकआउट कल के दिन आएगा। तो सबसे पहले तो दोस्तों ये जो जोन है इसके ऊपर में जिन लोगों का व्यू नीचे की साइड में था इनका स्टॉप लॉस है वो सबसे पहले इनका स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हो जाएगा और आप लोगों का टारगेट है वो 622 का टारगेट आप लोगों को एस यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में देखने को मिल सकता है। फोर्थ इंट्राडे स्टॉक हमारा रहेगा विप्रो लिमिटेड का। विप्रो में भी आप ये देख सकते हैं दोस्तों, विप्रो काफ़ी दिनों से एक डाउन ट्रेंड में है, आईटी सेक्टर का अच्छा खासा स्टॉक है। यदि आप लोग लॉन्ग टर्म के लिए इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप लोग इसमें अपनी एनालिसिस करके और आप लोग विप्रो में भी कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा स्टॉक है आईटी सेक्टर का, लॉन्ग टर्म में आपको एक अच्छा खासा रिटर्न है वो दे सकता है। तो यदि आप लोग करना चाहते हैं तो आप लोग अपनी एनालिसिस करके और आप लोग खुद से कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों विप्रो में आपको देखने को मिलेगा, ऑलरेडी डाउन ट्रेंड में है और मेरे को लगता है दोस्तों ये स्टॉक है वो डाउन ट्रेंड में होने के बाद में आपको थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट आ सकता है 0.5 का। तो रिट्रेसमेंट आने के लिए ये जो रेजिस्टेंस जोन है दोस्तों, ये रेजिस्टेंस जोन यहाँ पे इसने टाइम बिताया है थोड़ा, तो यहाँ इसको ब्रेकआउट करेगा कल के दिन, तो आपको बाई करना है 398 की प्राइस पे और आपका जो टारगेट रहने वाला है इस जोन में आपका टारगेट रहने वाला है फोर, फोर हंड्रेड थ्री या फिर फोर का आप लोग यहाँ पे टारगेट है वो लेके चल सकते हैं। यानी आप लोगों को 3 से 4 रुपये का टारगेट विप्रो लिमिटेड में लेके चलना है। ज़्यादा बड़ा मोमेंटम आपको नहीं देखने को मिलेगा क्योंकि जो भी स्मॉल प्राइस के शेयर रहते हैं उनमें आपको ज़्यादा मोमेंटम है वो नहीं मिलता है। तो आप लोग छोटा टारगेट लेके यहाँ से आप लोग निकल सकते हैं। यदि आपको इसमें सेलिंग करने का मौका मिलता है तो ये जोन है, इसका ब्रेकआउट नीचे की साइड में होता है तो आप लोग सेल कर सकते हैं 395 के नीचे में और आपका जो टारगेट रहने वाला है इस जोन के समथिंग आप लोग टारगेट रख सकते हैं 92 का। आप लोगों को 2 से 3 रुपये का आप यहाँ पे नीचे की साइड में भी टारगेट है वो लेके चल सकते हैं। जो लास्ट इंट्राडे स्टॉक हमारा रहने वाला है टेक महिंद्रा का, सेम आपको एसबीआई की तरह देखने को मिल रहा है। ये एक रेजिस्टेंस जोन है, काफ़ी बार टेस्ट हो चुका है यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, और यहाँ पे इसने थोड़ा सा टाइम वेस्ट किया और यहाँ पे ब्रेकआउट करने वाला तो दोस्तों मार्केट ने आज के दिन क्लोजिंग दे दी है। तो यदि कल के दिन ये फ्लैट ओपन होता है और अपसाइड में मोमेंटम करता है तो आप लोग इसे बाय कर सकते हैं वन थाउजेंड फोर फोर्टी सिक्स की प्राइस पे और आप लोगों का जो टारगेट रहने वाला है वन थाउजेंड सिक्सटी रुपये का टारगेट रहेगा फर्स्ट टारगेट, और आपका जो मैक्सिमम टारगेट रहने वाला है वो आपको इस जोन के समथिंग आपको मैक्सिमम टारगेट 1070 का टारगेट भी आपको देखने को मिल सकता है टेक महिंद्रा लिमिटेड में। तो इसको भी आप लोग कल के दिन जरूर ट्राई कीजिएगा। तो ये है दोस्तों निफ्टी 50 और बैंक निफ्टी की सिंपल सी एनालिसिस और इसके अलावा 5 बेस्ट इंट्राडे स्टॉक्स। यदि आपको हमारी एनालिसिस पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद। सीखते रहो, कमाते रहो और हमेशा की तरह खुश रहो।